नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर। तो अगर राजस्थान जीके की तैयारी कर रहे हैं, आपका टॉपिक है राजस्थान के दुर्ग महल। तो आज की इस क्लास में हम बात करेंगे इन्हीं दुर्ग और महलों की। शानदार आपके लिए पीडीएफ नोट्स भी हैं और पूरी जानकारी जुटाने की कोशिश की है हर एक दुर्ग से रिलेटेड, हर एक महल से रिलेटेड। तो ये जो टॉपिक है ये सेकंड ग्रेड में भी पूछा जाता है, ये टॉपिक फ़र्स्ट ग्रेड में भी पूछा जाता है और राजस्थान से रिलेटेड जितनी भी भर्तियां होती हैं उन सब में ये टॉपिक पूछा जाता है। तो आज की इस क्लास में हम इस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, जहां पर हम राजस्थान के विभिन्न प्रकार के दुर्ग, एक ही वीडियो में ये सारी चीज़ें आपको मैं क्लियर करवा दूंगा। राजस्थान के जितने भी दुर्ग हैं, जितने भी दुर्ग हैं राजस्थान के, उन सभी दुर्गों की बात हम यहाँ पर करेंगे। साथ ही साथ राजस्थान में जितने भी महल हैं उन सब की बात अपन इस क्लास में करने वाले हैं। ठीक है, तो राजस्थान के महल और दुर्ग, सभी दुर्गों और सभी महलों की बात यहाँ पर इस वीडियो में होने वाली है। तो हो जाइए अलर्ट और देखते रहिए इस वीडियो को और पूरा आनंद लें। और जब ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा, इसके ऊपर विभिन्न परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की भी बात अपन करेंगे। तो आज का हमारा पहला दुर्ग है, याद रखें सारे दुर्ग मैं कराने वाला हूं आपको। जितने भी राजस्थान में दुर्ग हैं कोई भी अपने बाकी नहीं छोड़ेंगे। जितने भी दुर्ग हैं वो सभी, जितने भी किले हैं वो सभी, जितने भी महल हैं वो सभी। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आज मैगजीन दुर्ग की। ये जो मैगजीन दुर्ग है इसको अकबर का किला भी कहा जाता है और ये है कहाँ? ये अजमेर में है, राजस्थान के अजमेर में स्थित है ये दुर्ग। तो पेन को थोड़ा सा करते हैं बारीक, ठीक है। मैगजीन का दुर्ग जो है, जिसको अकबर का किला भी कहा जाता है, ये अजमेर में है। इसका निर्माण 1571 से 1572 में अकबर ने करवाया था। अकबर का दौलत खाना या सैन्य विभाग कहलाता है। अकबर का ये जो किला है इसको हम अकबर का दौलत खाना या इसका सैन्य विभाग भी कहते हैं। और ये राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है जिसका निर्माण मुस्लिम पद्धति के आधार पर किया गया है। तो आपको हर लाइन में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, हर लाइन इसकी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी पुस्तकों का इस कलेक्शन में, इस टाइप के नोट्स बनाने में बहुत सारी पुस्तकों का जो है सहयोग लिया गया है, ऑथेंटिक किताबों का सहयोग लिया गया है। तो आप जब इस इन नोट्स को सभी को देखोगे तो हर लाइन में आपको एक अच्छा क्वेश्चन मिलने की पूरी संभावना है। तो हम यहाँ पर बात करें तो ये मैगजीन का दुर्ग, जिसको हम क्या कह सकते हैं, अकबर का किला कह सकते हैं, ये अजमेर में है। इसका निर्माण जो है 1571 से 1572 में अकबर ने करवाया था। अकबर का दौलत खाना या सैन्य विभाग भी कहते हैं। और ये राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है जिसका निर्माण मुस्लिम पद्धति के आधार पर हुआ था। अकबर ने हल्दी घाटी के युद्ध की योजना यहीं बनाई थी। हल्दी घाटी की योजना जो रा, राणा प्रताप के साथ इनका युद्ध हुआ था हल्दी घाटी में, उस युद्ध की योजना भी इन्होंने इसी किले में बनाई थी। और दोस्तों जहांगीर 1613 में महाराणा अमर सिंह को हराने के लिए तीन वर्षों तक यहाँ रहा था। महाराणा अमर सिंह जो महाराणा प्रताप के पुत्र थे।
और उसके बाद अगली लाइन कहती है कि जहांगीर के शासनकाल में 10 जनवरी 1616 को इंग्लैंड का सम्राट जेम्स प्रथम का राजदूत सर टॉमस रो इस किले में आया था। मतलब इस किले की कितनी इंपॉर्टेंस है देखो, जहांगीर के शासनकाल में, किसके शासनकाल में? जहांगीर के शासनकाल में कौन आया था? यहाँ पर इंग्लैंड का सम्राट आया था। इंग्लैंड का सम्राट जो था जेम्स प्रथम, उसके सम्राट नहीं, सम्राट का जो राजदूत था सर टॉमस रो इस किले में आया था। और कब आया था दोस्तों? दस जनवरी 1616 को। और 1801 में अंग्रेजों ने इस किले का उपयोग शस्त्रागार के रूप में क्या किया था, मतलब हथियारों को रखने के एक काम में इस किले को लिया था अंग्रेजों ने 1801 में। और अब क्या है, वर्तमान में ये एक राजकीय संग्रहालय है, एक म्यूजियम है और 1908 में राजपूताना अजायब घर के नाम से जाना जाता है। अब इस किले को आज राजपूताना अजायब घर के नाम से जाना जाता है और ये नाम 1908 में दिया गया है। तो उम्मीद है आपको हर चीज़ पसंद आ रही होगी यहाँ कि मैगजीन का दुर्ग जिसको अकबर का किला कहा जाता है अजमेर में है और इसका निर्माण 1571 से बहत्तर में अकबर ने करवाया था। अकबर का दौलत खाना या सैन्य विभाग कहलाता है। राजस्थान का एकमात्र दुर्ग है जिसका निर्माण मुस्लिम पद्धति के आधार पर हुआ है। अकबर ने हल्दी घाटी की योजना जो है वो यहीं बनाई थी। जहांगीर जो 1613 में महाराणा अमर सिंह को हराने के लिए तीन वर्षों तक यहाँ रहा था। जहांगीर के शासनकाल में 10 जनवरी 1616 को इंग्लैंड के सम्राट का राजदूत जो था सर टॉमस रो इस किले में आया था। 1801 में अंग्रेजों ने इस किले का उपयोग शस्त्रागार के रूप में किया था और वर्तमान में ये एक राजकीय संग्रहालय है और 1908 में राजपूताना अजायब घर के नाम से इसको जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, ये था मैगजीन का दुर्ग जिसको अकबर का किला कहा जाता है। अब हम दूसरे दुर्ग की बात करते हैं। दूसरा दुर्ग कौन सा है हमारा? चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। चित्तौड़गढ़ का दुर्ग जो है ये एक गिरी दुर्ग कहलाता है। गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया। इस चित्तौड़गढ़ के दुर्ग के संबंध में ये एक कथन कहा जाता है कि गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया। इस दुर्ग के कई उपनाम हैं, जैसे राजस्थान का गौरव भी कहा जाता है इसको, दुर्गों का सिरमौर भी कहा जाता है इसको, और दक्षिणी पूर्वी प्रवेश द्वार भी कहा जाता है इसको, खिजराबाद भी कहा जाता है इसको, विचित्रकूट भी कहा जाता है। ये सब जो हैं इसके उपनाम हैं। तो दुर्ग, जिस दुर्ग की हम बात कर रहे हैं वो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है, ये गिरी दुर्ग कहलाता है। गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया। उपनाम आपको याद रखने हैं, राजस्थान का गौरव, दुर्गों का सिरमौर और दक्षिणी पूर्वी प्रवेश द्वार, खिजराबाद, विचित्रकूट भी कहते हैं। और अगली इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों, इस दुर्ग की आकृति व्हेल मछली के समान है। जैसे ब्लू व्हेल मछली होती है उस मछली के समान इसकी आकृति है और क्षेत्रफल के अनुसार राज्य का सबसे बड़ा दुर्ग है ये।
और गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर स्थित है और दिल्ली से मालवा और गुजरात मार्ग पर स्थित है ये। इसका निर्माण सातवीं शताब्दी में चित्रानंद मौर्य ने करवाया था। पहले इसका नाम चित्रकूट था। तो कितनी इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको समझ में आ रही होंगी। इस दुर्ग की आकृति वहल मछली के समान है। क्षेत्रफल पर आधार पर आधार पर सबसे बड़ा दुर्ग है। गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर स्थित है। तो मैंने जैसा कहा कि हर क्वेश्चन, हर लाइन से क्वेश्चन बनता है। तो अब, अब मान लो कि ये ये वाली लाइन है, इससे क्वेश्चन कैसे बनेगा कि कौन से दुर्ग की आकृति वहल मछली के समान है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग। और क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा दुर्ग कौन सा है ये पूछा जाए तो भी चित्तौड़गढ़ दुर्ग। गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर स्थित कौन सा दुर्ग है ये पूछा जाए तो आपका पत, आपको पता होना चाहिए चित्तौड़गढ़ दुर्ग है। दिल्ली से मालवा और गुजरात मार्ग पर स्थित जो दुर्ग है उस उसका नाम क्या है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग। इसका निर्माण कब और किसने करवाया था? सातवीं शताब्दी में करवाया था, चित्रांगद मौर्य ने करवाया था। और पहले इसका क्या नाम था? चित्तौड़गढ़ दुर्ग का पहले क्या नाम था ये प्रश्न पूछा जाए तो इसका पहले नाम चित्रकूट था। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये जो इसका नाम है, इसका निर्माण सातवीं शताब्दी में चित्रा चित्रांगद मौर्य ने करवाया था, चित्रांगद मौर्य ने करवाया था। ये बात कहाँ लिखी गई है? ये श्यामलदास द्वारा रचित एक ग्रंथ है। कौन सा ग्रंथ है? वीर विनोद। वीर विनोद श्यामलदास द्वारा रचित एक ग्रंथ है। उस बात में ये उस किताब में, उस बुक में, उस ग्रंथ में ये कहा गया है कि सातवीं शताब्दी में चित्रांगद मौर्य ने इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों ये था चित्तौड़गढ़ दुर्ग। उसके बाद इस दुर्ग के संबंध में और देखो, मेवाड़ के गुहिल वंशीय संस्थापक बप्पा रावल ने राजा मान मौर्य को हराकर 734 में ये दुर्ग जीता था। कौन, किसने जीता था? मेवाड़ के गुहिल वंशीय संस्थापक बप्पा रावल, जिन्होंने राजा मान मौर्य को हराकर 734 में ये दुर्ग जीता था। यहाँ पर तीन साके हुए थे। कौन कौन से साके हुए थे? पहला साका, पहला साका जो था 1303 में हुआ था। अलाउद्दीन खिलजी और रतन सिंह, इनके मध्य युद्ध हुआ था और खिलजी जीत गया था। रानी पद्मावती ने जौहर किया था। गोरा और बादल जो कि रतन सिंह के सेनापति थे, वो इस युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए थे। इस यहाँ जो प्रथम शाखा हुआ था, जीतने के बाद खिलजी ने अपने पुत्र के नाम पर इस दुर्ग का नाम खिजराबाद रख दिया था। और 1311 में खिजर खां ने इसे मालदेव सोनगरा या जिसको मुछाला मालदेव कहते हैं उसको सौंप दिया था। 1311 में खिजर खां ने, खिजर खां कौन था? खिजर खां था खिलजी का पुत्र, उसी के नाम पर इसने खिजराबाद इसका नाम रखा था। फिर 1311 में खिजर खान ने इसे मालदेव सोनगरा को, जिसको मालदेव सोनगरा को मुछाला मालदेव कहते हैं, उसको सौंप दिया था। और उसके बाद दोस्तों इस किले के बारे में और भी जानकारी है। यहाँ पर देखिए, उस किले को सौंपने के बाद यहाँ पर कहता है कि खिलजी के सेनापति, खिलजी के सेनापति अमीर खुसरो ने अपनी पुस्तक तारीख अलाई में इस युद्ध का वर्णन किया था। कौन से युद्ध का वर्णन किया था?
इसका जो पद्मा पद्मावती जी का जिसका जिसमें जौहर हुआ था खिलजी और रतन सिंह के बीच ये जो युद्ध हुआ था, इस युद्ध का जिक्र किसने किया है? ये खिलजी के सेनापति थे अमीर खुसरो, जिन्होंने अपनी पुस्तक तारीख अलाई में इस युद्ध का वर्णन किया था। और दोस्तों अगर आगे हम देखें तो चित्तौड़ युद्ध का प्रमुख कारण राघव चेतन था, जो कि रतन सिंह के दरबार में एक ज्योतिषी व तांत्रिक था। राघव चेतन ने ही पद्मावती की सुंदरता के बारे में खिलजी को बताया था। आपने पद्मावती मूवी देखी है तो वहाँ पर एक पंडित को दिखाया गया है जो कि खिलजी को पद्मावती की सुंदरता के बारे में बताता है और उसकी वजह से ही खिलजी जो है चित्तौड़ पर आक्रमण करता है और ये प्रथम शाखा होता है। ठीक है, उसके बाद द्वितीय शाखा कब हुआ और उसका क्या रीज़न था, यहाँ पर देखते हैं। द्वितीय शाखा 1534 में हुआ था। पहला शाखा 1301 में हुआ था, दूसरा तेरह सौ चौंतीस, पंद्रह सौ चौंतीस में हुआ। ये कब हुआ था? गुजरात के शासक बहादुर शाह ने अल्पवयस्क महाराणा विक्रमादित्य के मध्य युद्ध हुआ था। बहादुर शाह और महाराणा विक्रमादित्य के मध्य युद्ध हुआ था और रानी कर्मवती ने राखी भेजकर हुमायूं से सहायता मांगी थी, किंतु हुमायूं हुमायूं जो है वो सहायता नहीं कर सका। रानी कर्मवती के साथ देवलिया के रावत बाघ सिंह ने इस युद्ध में भाग लिया था और बाघ सिंह वीर गति को प्राप्त हुआ था और रानी कर्मावती ने जौहर किया था। तो ये द्वितीय शाखा हुआ था 1534 में। ठीक है, ये भी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में हुआ था। और उसके बाद एक तृतीय शाखा यानी कि तीसरा शाखा भी हुआ था। ये कब हुआ था? ये 1567 में हुआ था। तीन शाखा हुए हैं अभी तक युद्ध इसमें चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। तीसरा शाखा कब हुआ था कि मुगल मुगल शाह मुगल बादशाह अकबर और राणा उदय सिंह के बीच में युद्ध हुआ था। जयमल राठौड़ और फत्ता राठौड़, कल्ला राठौड़ वीर गति को प्राप्त हुए थे इस युद्ध में और फत्ता की रानी फूल कंवर ने जो थी उसने इसमें जौहर किया था। जयमल फत्ता की वीरता से प्रभावित होकर अकबर ने आगरा के किले के प्रवेश द्वार पर इन दोनों की प्रतिमाएं स्थापित करवाई थी। हालांकि ये वीरगति को प्राप्त हुए थे, लेकिन इनकी वीरता से प्रभावित हुआ था अकबर और उन्होंने जो है अकबर ने जो है इनकी आगरा के किले पर प्रवेश द्वार पर इनकी प्रतिमा लगवाई थी। अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तथ्य भी हैं जो इस किले से संबंधित हैं। यहाँ पर ये महत्वपूर्ण तथ्य कौन से हैं? पहला तथ्य तो ये है कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग का अधिकांश निर्माण कुंभा ने करवाया था और दूसरा चित्तौड़ कुंभा को चित्तौड़ दुर्ग का आधुनिक निर्माता कहा जाता है। चित्तौड़ का जो चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है उसका आधुनिक आधुनिक निर्माता किसको कहा गया है? कुंभा को। और राजस्थान का सबसे बड़ा आवासीय दुर्ग यही है और एकमात्र दुर्ग है जिसमें खेती की जाती है। ये ऐसा किला है जिसमें खेती भी की जाती है और इस पर पहला आक्रमण अफगानिस्तान के सूबेदार मामू ने किया था। पहला आक्रमण किसने किया था? अफगानिस्तान के सूबेदार मामू ने किया था। और इस दुर्ग में बनवीर द्वारा बनाया गया तुलजा भवानी का मंदिर है भी है। तुलजा भवानी का मंदिर जो है इस किले के अंदर है। और फिर है महाराणा रायमल के शासनकाल में बना अद्भुत जी का शिव मंदिर भी इस दुर्ग में है। और राणा कुंभा ने इस दुर्ग में विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ का भी निर्माण करवाया था। और इसी दुर्ग में खातन रानी का महल और लाखोटा की पारी तथा हरा हरामियों का बाड़ा भी स्थित है। हरामियों का बाड़ा भी स्थित है यहाँ, बड़ा अजीब सा नाम दे रखा है यहाँ, हरामियों का बाड़ा। और इसी दुर्ग में खातन रानी का महल और लाखोटा की वारी और हरामियों का बाड़ा भी इसी चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है। और यहाँ पर दूसरी और कई इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो यहाँ पर देखो, यह रामपुरा की हवेली, सलूम्बर की हवेली और कैंपरवदा की खंडहर भी हैं। इस दुर्ग में सात प्रवेश द्वार हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो कितनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें इस दुर्ग से मिली है। सात द्वार हैं, एक तो है पाटन पोल, एक है भैरव पोल, एक है हनुमान पोल, एक है गणेश पोल, एक है लक्ष्मण पोल, जोड़ला पोल और राम पोल। ये सात द्वार जो हैं ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग से संबंधित हैं। भैरव पोल और हनुमान पोल के मध्य जयमल और फतेह और कल्ला राठौड़ की छतरियां भी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इसको दोबारा भी देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर कुछ मेन मेन बातें हैं जो देख सकते हैं आप। चित्तौड़गढ़ दुर्ग जो है वो गिरी दुर्ग है। गढ़ तो चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया कहा जाता है। राजस्थान का गौरव कहा जाता है, दुर्गों का सिरमौर कहा जाता है, दक्षिणी पूर्वी प्रवेश द्वार कहा जाता है, ये इसके उपनाम है। खिजराबाद भी कहा जाता है, विचित्रकूट भी कहा जाता है। इस दुर्ग की आकृति जो है वेल मछली के समान है और राज्य का सबसे बड़ा दुर्ग है ये। गंभीरी और बेड़च नदियों के ऊपर स्थित है। दिल्ली से मालवा और गुजरात मार्ग पर स्थित है और चित्रांगद मौर्य ने इसका निर्माण करवाया था। इस बात का जिक्र कहाँ मिलता है हमें? श्यामल दास द्वारा रचित वीर विनोद नामक पुस्तक में, ग्रंथ में हमें ये जानकारी मिलती है। पहले इसका नाम क्या था? चित्रकूट था। आगे बात करें तो यहाँ पर जो है ना तीन साके भी हुए थे और ये भी कहा जाता है कि गुहिल वंशीय संस्थापक बप्पा रावल ने राजा मान मौर्य को हराकर 734 में ये दुर्ग जीता था। यहाँ पर तीन साके हुए थे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट बात है, यहाँ से काफ़ी बार प्रश्न पूछा जाता है। पहला शाका जो है 1303 में हुआ था, कब हुआ था और किसके मध्य युद्ध हुआ था और किसने जोर किया था? खिलजी और रतन सिंह के मध्य युद्ध हुआ था, पद्मावती ने जोहर किया था। गोरा बादल जो रतन के सेना, रतन सिंह के सेनापति थे वो वीरगति को प्राप्त हुए थे। जीतने के बाद खिलजी ने इस किले का नाम खिजराबाद रख दिया था और 1311 में खिजर खान ने इसके मालदेव सोनगरा मूछाला मालदेव को सौंपा, सौंप दिया था। और ये जो पद्मावती ने जोहर किया था और ये जो 1303 में साका हुआ था, इस पूरे युद्ध की जानकारी जो है अमीर खुसरो ने अपनी पुस्तक तारीख अलाई में की थी, युद्ध का वर्णन किया था। और ये जो चित्तौड़ का जो प्रमुख साका था, इस, इस जो, जो, जो ये युद्ध हुआ था जिसमें ये प्रथम साका हुआ था, इसका कारण एक व्यक्ति था, वो व्यक्ति था राघव चेतन, जो कि रतन सिंह के दरबार में एक ज्योतिषी और तांत्रिक था और इसी तांत्रिक ने जो है खिलजी को पद्मावती के सौंदर्य के बारे में बताया था। ठीक है, और द्वितीय शाखा कब हुआ था? 1534 में हुआ था। ये कब हुआ था? बहादुर शाह और अल्पसंख्यक महाराणा विक्रमादित्य के मध्य युद्ध हुआ था। विक्रमादित्य अभी छोटा बच्चा ही था, तो उसकी राज्य की जो है संभाल कर रखी थी, बागडोर संभाल रखी थी रानी कर्मावती ने। अब जब गुजरात के शासक बहादुर शाह ने आक्रमण किया तो कर्मावती ने हुमायूं से सहायता मांगी थी राखी भेजकर, तभी उसी उपलक्ष्य में रक्षाबंधन मनाया जाता है। लेकिन हुमायूं जो है वो किसी कारण से या जान करके या किसी कारण से मैं नहीं कह सकता, लेकिन वो युद्ध कर्मावती के साथ देने के लिए नहीं आए। और इसके बाद कर्मावती ने जौहर किया था और इस ये जौहर 1534 में हुआ था। ये चित्तौड़गढ़ का द्वितीय शाखा माना जाता है। इसमें बाघ सिंह जो है वो सहायता के लिए आए थे कर्मती कर्मावती के लिए और वो वीर गति को प्राप्त हुए थे और यहाँ पर रानी कर्मावती ने जौहर किया था। उसके बाद हम तृतीय शाखा की बात करें जो पंद्रह में हुआ था। मुगल बादशाह अकबर और राणा उदय सिंह के मध्य युद्ध हुआ था। इस युद्ध में जयमल राठौड़, फत्ता राठौड़, कल्ला राठौड़ वीर गति को प्राप्त हुए थे। फत्ता की जो रानी थी फूल कंवर, उसने जोहर किया था। ये तृतीय शाखा माना जाता है, तीसरा शाखा माना जाता है चित्तौड़गढ़ का। और जयमल फत्ता की वीरता से प्रभावित होकर अकबर ने उन्हें आगरा के किले के प्रवेश द्वार पर उनकी प्रतिमाएं स्थापित की थी। और जो कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं वो ये हैं, चित्तौड़गढ़ चित्तौड़गढ़ दुर्ग का जो अधिकांश निर्माण है वो कुंभा ने करवाया था। कुंभा को चित्तौड़ दुर्ग का आधुनिक निर्माता कहा जाता है। राजस्थान का सबसे बड़ा आवासीय दुर्ग भी यही है, एकमात्र दुर्ग है जिसमें खेती की जाती है। इस पर पहला आक्रमण अफगानिस्तान के सूबेदार मामू ने किया था। इस दुर्ग में बनवीर द्वारा बनाया गया तुलजा भवानी का मंदिर है और महाराणा रायमल के शासनकाल में बना अद्भुत जी का शिव मंदिर भी यहाँ है। राणा कुंभा ने इस दुर्ग में विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था। इस दुर्ग में खातन रानी का महल, लाखोटारी वारी और हरामियों का बाड़ा स्थित है। ठीक है, यहाँ रामपुरा की हवेली, सलुम्बर की हवेली, कैंपरवादा की खंडहर भी हैं। यहाँ सात द्वार हैं, ये भी इम्पोर्टेंट बात है। ये सात द्वार कौन कौन से हैं? पाटन पोल है, भैरव पोल है, हनुमान पोल है, गणेश पोल है, लक्ष्मण पोल है, जोड़ला पोल है और राम पोल है। और भैरव पोल व हनुमान पोल के मध्य जयमल व फत्ता और कल्ला राठौड़ की छतरियाँ भी हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हमने बात की है चित्तौड़गढ़ दुर्ग की। इसके बाद हम इसी दुर्ग के संबंध में थोड़ी सी जानकारी और लेंगे यहाँ पर कि मौर्य वंश के शासक मोरी ने यहाँ कालिका माता मंदिर, प्राचीन सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। महाराणा कुंभा के कोषाध्यक्ष बेलका ने शतबीस देवरी जैन मंदिर का निर्माण भी इसी दुर्ग में करवाया था और इस मंदिर में कुंभा ने अपनी पुत्री की शादी की थी, इसी कारण इसे श्रृंगार चंवरी भी कहते हैं। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है और कई सारी किताबों से सहायता लेकर ये मैंने आपके लिए पेश किया है। तो दोस्तों अगर आपको सामग्री, नोट्स, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के बीच ज़रूर शेयर करें। अपने जितने भी ग्रुप से आप जुड़े हो उन ग्रुप से शेयर करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी यहाँ दिया गया है, टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ें, जहाँ आपको समय-समय पर अच्छे नोट्स के पीडीएफ मेरे द्वारा प्रोवाइड करवाए जाएंगे और बहुत अच्छी जानकारी देने की कोशिश की जाएगी बहुत सारी किताबों की सहायता से। तो चलिए आगे देखते हैं। इस दुर्ग के दक्षिण दिशा में लघु प्रवेश द्वार खिड़कियां हैं, इनमें से उत्तर दिशा की खिड़की को लाखोटा की वाड़ी कहते हैं। ठीक है, ये हुआ हमारा चित्तौड़गढ़ दुर्ग। उसके बाद हम बात करने वाले हैं कौन से दुर्ग की, अब हम बात कर रहे हैं रणथंभौर दुर्ग की। तो रणथंभौर दुर्ग में क्या है, पढ़ते हैं, देखते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं रणथंभौर दुर्ग की। रणथंभौर दुर्ग जो कि सवाई माधोपुर में है। अब राजपुताना के सभी दुर्ग नंगे हैं, परंतु यह दुर्ग बख्तरबंद है। आईने अकबरी में अब्दुल फजल ने ये बात कही है। आईने अकबरी किसने लिखा था? अबुल फजल ने लिखा था। ये कहते हैं कि राज राजस्थान के या राजपूताना के सभी दुर्ग नंगे हैं, परंतु यह दुर्ग बख्तरबंद है। इसका निर्माण आठवीं शताब्दी में चौहान राजा रणथंभन देव ने करवाया था और ये भी एक गिरिदेव का गिरिदुर्ग का रूप है। जैसे चित्तौड़गढ़ दुर्ग भी एक गिरी दुर्ग है, ये भी एक गिरी दुर्ग है। सात पर्वत श्रेणियों से घिरा हुआ दुर्ग है। अच्छा, गिरी दुर्ग किसके कहते हैं? जो पर्वत पर स्थित होता है उसको गिरी दुर्ग कहते हैं। सात पर्वत श्रेणियों से घिरा हुआ है, पास आने पर दिखाई देता है, दूर से ये दिखता भी नहीं है। इसे दुर्गाधिराज व चित्तौड़ दुर्ग का छोटा भाई कहा जाता है। जो हमने चित्तौड़ दुर्ग पढ़ा है उसका छोटा भाई कहा जाता है। हमीर की आन बान और शान का ये प्रतीक है। वन दुर्ग व गिरी दुर्ग का अच्छा उदाहरण है। अंडाकृति अंडाकृति वाले ऊंचे पहाड़ पर स्थित है। और रणथंभौर का युद्ध जो था वो 1301 में हुआ था। क्या युद्ध का तत्कालिक कारण था और किसके बीच ये युद्ध हुआ था उसको अपन यहाँ पर देखते हैं। युद्ध का कारण था हमीर द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मीर मोहम्मद और उसकी मराठा बेगम चिमना को शरण देना। हमीर ने अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था मीर मोहम्मद, उसको शरण दी थी और उसकी जो मराठा बेगम थी चिमना उसको शरण दी थी। इससे जो है अलाउद्दीन खिलजी जो था हमीर से नाराज हो गया। इस युद्ध में राणा हमीर के उनके सेनापति रतिपाल और रणमल द्वारा धोखा देने के कारण हार हुई थी। और यहाँ पर हमीर को, राणा हमीर को उनके दो सेनापति थे रतिपाल और रणमल, इन्होंने भी धोखा दिया था, इसके कारण इनकी हार हुई थी। इस युद्ध में खिलजी के साथ उसका दरबारी दरबारी कबीर जो था अमीर खुसरो वो भी था। हमीर को शरणागत वत्सल व हठी भी कहा जाता है, क्योंकि खिलजी ने हमीर से कहा था कि जो उसका सेनापति है मीर मोहम्मद उसको वापस लौटा दे तो हमीर से उसका कोई युद्ध नहीं होगा। लेकिन अपने यहाँ आए हुए किसी शरण पाए व्यक्ति को हमीर ने उसकी रक्षा करना अपना फ़र्ज समझा और उसे खिलजी को लौटाने से मना कर दिया। इसलिए उसको हठी भी कहा जाता है कि उसने हट किया था कि वो उनको खिलजी को उसका सेनापति नहीं लौटाएगा। तो शरणागत वत्सल भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने जो है खिलजी के सेनापति मीर मोहम्मद को शरण भी दी थी। दोस्तों, इस दुर्ग के बारे में और बात करें तो इस दुर्ग में 32 खंभों की छतरी है। 32 खंभों की छतरी है। इस छतरी का निर्माण हमीर ने अपने पिता जेत सिंह की स्मृति में करवाया था। यह छतरी न्याय की छतरी भी कहलाती है। इस दुर्ग में हमीर महल है, यहाँ सुपारी महल भी है। सुपारी महल में गणेश मंदिर, पीर सदरुद्दीन की दरगाह और एक चर्च भी है। मतलब मंदिर भी है, मस्जिद भी है और चर्च भी है। जहाँ जोरा भोरा महल अनाज रखने का एक गोदाम है। जोरा भोरा महल जो है ये कहाँ है? तो ये रणथंभौर दुर्ग में, ये इंपॉर्टेंट बात है। ये जोरा भोरा है क्या? अनाज रखने का एक गोदाम है। अलाउद्दीन खिलजी से पूर्व जलालुद्दीन खिलजी इस दुर्ग को जीत नहीं सका था। अलाउद्दीन खिलजी से पहले जलालुद्दीन खिलजी ने भी प्रयास किया था और जीत नहीं सिखा सका था और यह कहकर दिल्ली लौट गया था कि मैं इस दुर्ग को मुसलमान भाइयों के एक बाल के बराबर भी नहीं समझता। तो ये नहीं जीत पाने के कारण जो है शायद उन्होंने ऐसा कहा होगा। और उसके बाद 1301 में आगे की कहानी देखें तो यहाँ पर 1301 में हमीर देव व अलाउद्दीन खिलजी के बीच में युद्ध हुआ था। खिलजी युद्ध जीत गया था। हमीर की रानी रंग देवी ने यहाँ पर जौहर किया था। यह जौहर राजपूताने का प्रथम जौहर था। इस जौहर को जल जौहर भी कहा जाता है क्योंकि जब ये लगता है कि हाँ ठीक है, जो राजा की मृत्यु निश्चित है युद्ध में, तो रानी जो है जौहर कर लेती थी अग्नि में जलकर, लेकिन यहाँ पर पानी में डूब कर जो है रानी ने जौहर किया था, इसे जल जौहर कहा जाता है। इस युद्ध का वर्णन हमीर महाकाव्य नयन चंद्र सूरी के द्वारा लिखित जो हमीर महाकाव्य था उसमें इस युद्ध का वर्णन किया गया है। हमीर हठ जो है चंद्रशेखर ने लिखी थी, हमीर रासो जोधराज और सारंगधर, जोधराज या सारंगधर ने लिखी थी तथा हमीर रायण गोडो व्यास नामक व्यक्ति ने लिखी थी, नामक ग्रंथों में लिखा गया है। यानी कि हमीर काव्य नयन चंद्र सूरी ने लिखा था, चंद्रशेखर ने हमीर हठ लिखा था, जोधराज और सारंगधर ने हमीर रासो लिखा था और गोडव व्यास ने हमीरायण लिखा था। और इस दुर्ग में त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर है। राजस्थान का प्रसिद्ध गणेश मेला यहीं लगता है। हर लाइन दोस्तों आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट मिलेगी यहाँ पर इन नोट्स में। तो ये था रणथंभौर दुर्ग। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट जैसलमेर दुर्ग की। जैसलमेर दुर्ग कौन सा है? जैसलमेर दुर्ग को हम सोनारगढ़ का किला भी कहते हैं। ये राजस्थान का सबसे पुराना किला है। सबसे बड़ा किला जो है वो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और सबसे पुराना किला जो है वो जैसलमेर दुर्ग है। इसे धानवे श्रेणी का दुर्ग कहा जाता है। इसका निर्माण राव जैसल ने करवाया था। कब करवाया था? 1155 में त्रिकुट पहाड़ी पर करवाया था।
बिना चूने का प्रयोग किए सिर्फ पत्थर पर पत्थर रखकर इस दुर्ग का निर्माण कराया था। इसमें निन्यानवे बुरुज हैं और इस निर्मा इसे निर्माण करने में, इसको पूरा होने में सात वर्ष लिखे थे। और किले का कुछ भाग राव जैसल द्वारा तथा शेष भाग उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र शालीवाहन द्वितीय ने करवाया था। सोनगिरी, स्वर्णगिरी व द गोल्डन फोर्ट भी इसको कहते हैं। उपनाम भी हैं इस किले के। इस किले के जो उपनाम है वो क्या है? देखो, ये राजस्थान का अंडमान कहलाता है, रेगिस्तान का गुलाब कहलाता है, गलियों का दुर्ग कहलाता है, पश्चिमी सीमा का प्रहरी कहलाता है, भाटी भड़ किवाड़ कहलाता है और त्रिकूटगढ़ कहलाता है। यह दुर्ग अंगड़ाई लिए शेर की भांति दिखाई देता है। ठीक है, जैसे ब्लू व्हेल मछली की तरह चित्तौड़गढ़ दुर्ग दिखाई देता है, लेकिन अंगड़ाई लिए शेर की भांति दिखाई देता है, वो ये दुर्ग है। अब्दुल फजल ने कहा है कि यह किला रेत रूपी समुद्र में लंगर डाले हुए जहाज के समान दिखाई देता है, अतः यह केवल पत्थर की टांगें ही आपको वहां ले जा सकती हैं। मतलब बहुत मेहनत और बहुत एनर्जी की ज़रूरत होती है यहाँ पर, केवल पत्थर की टांगें ही आपको वहाँ ले जा सकती हैं। इस दुर्ग में जैसुला कुआं बना हुआ है। यह कुआं भगवान कृष्ण के सुदर्शन चक्र से निर्मित है। और निर्देशक सत्यजीत रे ने सोनार किला नामक फिल्म बनाई थी इस किले के ऊपर। निर्देशक सत्यजीत रे ने सोनार किला नामक फिल्म बनाई थी। हस्तलिखित ग्रंथों का भंडार भी है यहाँ पर। इन ग्रंथों को जिनभद्र सूरी ग्रंथ भंडार भी कहा जाता है। 1441 में इस दुर्ग में सूर्य मंदिर का निर्माण महारावल बेरी सिंह ने अपनी रानी सूर्य कंवर की स्मृति में करवाया था और ये राजस्थान का सबसे बड़ा आवासीय किला माना जाता है। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर भी कुछ साका हुए थे। इसे विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है और वर्ष 2009 में पाँच रुपये का डाक टिकट भी इस पर जारी किया गया है। इस किले में ढाई साका हुए हैं, ढाई साका। प्रथम साका 1299 में हुआ था। रावल मूलराज भाटी व अलाउद्दीन खिलजी के मध्य युद्ध हुआ था। ये युद्ध आठ सालों तक चला था। और द्वितीय सुख साका जो था वो हुआ था तेरह सौ सत्तावन ईस्वी में। राव दूदा और फिरोज शाह तुगलक के बीच युद्ध हुआ था, उस समय ये साका हुआ था। और तीसरा जो अर्ध साका था 1550 में हुआ था। कंधार के शासक अमीर अली व राव लूणकर्ण के बीच युद्ध हुआ था। इस युद्ध में क्या हुआ था, केसरिया तो हुआ था किंतु जोहर नहीं हुआ था, इसलिए इसको हम अर्ध साका कहते हैं। ये लाइन है ना, केसरिया हुआ था किंतु जोहर नहीं हुआ था, इसलिए जो वीर योद्धा थे उन्हें केसरिया धारण करके अपने प्राणों की आहुति दी थी, लेकिन यहाँ पर जोहर नहीं हुआ था, इसलिए इसको अर्धशाखा कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग की बात करेंगे हम। यहाँ पर कुंभलगढ़ दुर्ग जो कि राजसमंद में है, यह एक गिरी दुर्ग है। निर्माण जो था अशोक के पुत्र संप्रति द्वारा करवाया गया था। ये एक प्राचीन दुर्ग है। दुर्ग के खंडहर पर महाराणा कुंभा ने चौदह से चौदह सौ अट्ठावन में करवाया था। एक प्राचीन दुर्ग था, उसका खंडर था, उस पर करवाया था। यह दुर्ग मेवाड़ मारवाड़ सीमा पर सादड़ी गांव के पास जरगा पहाड़ी राजसमंद में है। और उपनाम क्या है इसके? कुंभले, कुंभलमेरु, कुंभपुर, कमलपीर, मच्छेंद्र। संकट काल में मेवाड़ राजाओं की ये शरणस्थली रहा है दोस्तों। राजपुताना के गिरी दुर्गों में सबसे महत्वपूर्ण दुर्ग इसको माना जाता है। इस दुर्ग को मेवाड़ की तीसरी आंख भी कहा जाता है। इस दुर्ग का शिल्पी मंडन था। इस दुर्ग का शिल्पी कौन था? मंडन था। और उसके बाद हम इस दुर्ग के बारे में और जानकारी देखें तो कुंभा ने 1448 में इस दुर्ग की आधारशिला रखी थी और चौदह सौ अट्ठावन में ये दुर्ग पूरा हुआ था। समुद्र तल से तीन हज़ार पाँच सौ अड़सठ फीट ऊंचाई पर यह स्थित है। अबुल फजल ने कहा था कि यह दुर्ग इतनी ऊंचाई पर बना हुआ है कि नीचे से ऊपर की ओर देखने पर सिर की पगड़ी जमीन पर गिर जाती है। ये किसने कहा था? अबुल फजल ने। किस दुर्ग के बारे में कहा था? इस दुर्ग के बारे में, कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में कहा था। करम, कर्नल जेम्स टोड ने इसकी तुलना एस्ट्रकन दुर्ग से की है। यह दुर्ग अविजित रहा है, कभी भी जीता नहीं गया, किसी के द्वारा भी इसको नहीं जीता गया। इस दुर्ग के भीतर एक लघु दुर्ग कटारगढ़ दुर्ग भी बना हुआ है। कटारगढ़ में रहकर महाराणा कुंभा मेवाड़ साम्राज्य की देखरेख करते थे। और उसके बाद की इसकी लाइन में हम देखें और क्या इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर, इस दुर्ग में पृथ्वीराज सिसोदिया, उड़ना राजकुमार भी कहते हैं इनको, महाराणा सांगा, महाराणा उदय सिंह, प्रताप, महाराणा प्रताप का बचपन यहीं पर बीता था कुंभलगढ़ में। कुंभलगढ़ दुर्ग में ही पन्ना धाय ने उदय सिंह को छिपाकर कुंभलगढ़ के किलेदार आशा देवपुरा के पास पाल पोसकर बड़ा किया था। इस दुर्ग में उदय सिंह का मेवाड़ के महाराणा के रूप में पंद्रह सौ सैंतीस में राज्याभिषेक हुआ था। महाराणा प्रताप का जन्म कटारगढ़ के बादल महल में हुआ था नौ मई पंद्रह सौ चालीस में। कटारगढ़ के पास ही झाली बाव बावड़ी तथा मामा देव का कुंड भी बना हुआ है और यहाँ पर कटारगढ़ में महाराणा कुंभा के पुत्र उदा ने उनकी हत्या की थी। यहीं पर कटारगढ़ में ही महाराणा कुंभा के पुत्र उदा ने उनकी हत्या की थी। इस दुर्ग में झाली रानी, राणा कुंभा की जो पत्नी थी, का उनका मालिया महल भी है। झाली रानी का वास्तविक नाम सुमति झाली था। ठीक है, और कुंभलगढ़ की कहानी देखो। कुंभलगढ़ की कहानी में आगे यह है कि महाराणा प्रताप ने चावंड से पहले कुंभलगढ़ को ही अपनी राजधानी बनाया था। इस दुर्ग की प्राचीर छत्तीस मील लंबी तथा इतनी ही चौड़ी है, जिस पर एक साथ सात घोड़े चल सकते हैं। मतलब दीवार इतनी लंबी है और इतनी चौड़ी है कि एक साथ सात घोड़े चल सकते हैं।
इसलिए इस प्राचीर दीवार को the great wall of India भी कहा जाता है। यह भारत की महान दीवार कहलाती है। एक साथ सात घोड़े दीवार पर चल सकते हैं तो ये ग्रेट वॉल ऑफ इंडिया तो होगी ही। इसी दुर्ग में महाराणा रायमल के कुंवर पृथ्वीराज की स्मृति में बारह खंभों की छतरी भी बनी हुई है। इस दुर्ग में मामादेव मंदिर, नीलकंठ महादेव मंदिर, कुंभ स्वामी, विष्णु मंदिर, झाली रानी का महल, पन्नाधाय का महल, फतेह प्रकाश आदि प्रमुख हैं। इस दुर्ग में टटिया का होड़ा, दानीवटा तथा टीडावारी भी स्थित है। ठीक है, तो सिवाना दुर्ग आज हम नहीं पढ़ेंगे। यहाँ पर हमने पांच दुर्गों की बात की है। अगले वीडियो में हम कुछ और दुर्ग की बात करेंगे। नहीं तो अगर एक साथ सारे दुर्ग पढ़े तो आपके लिए भी कंफ्यूजन होगा और वीडियो भी लंबा होगा। और आप इस वीडियो को देखकर आराम से जो है अच्छे से नोट्स बनाएं। और अगर आप नोट्स बने हुए ही चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो में इसके डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। आप वहां से टेलीग्राम चैनल से जुड़कर ये नोट्स फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार।